दोस्तों, आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं मिडल गेम पोजीशन को ग्रैंड मास्टर कैसे हैंडल करते हैं। यहाँ पर एक पोजिशनल गेम रखी गई है, आप इसे देख सकते हैं। यहाँ ब्लैक की पोजीशन बहुत ही स्ट्रांग है। यहाँ पर वाइट को मूव एंड विन करना है दोस्तों। आप यहाँ पर वीडियो को स्टॉप करें और वाइट के लिए बेहतरीन मूव सोचें। Think like a grand master. चलो दोस्तों, हम यहाँ ट्राई करके देखते हैं कि वाइट ने पहला मूव क्या खेला होगा। हम जीतने की कोशिश करते हैं दोस्तों। यहाँ पर हम रुक कैप्चर कर सकते हैं दोस्तों। देखो पॉन से रुक हमें मिल रहा है। चलो रुक लेके देखते हैं, pawn capture rook. Now black ने क्या खेला दोस्तों, queen capture H three pawn. Now हमारे पास एक ही मूव है दोस्तों, किंग ऑन जी वन। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, ब्लैक ने बहुत ही बेहतरीन मूव खेला है दोस्तों। यहाँ पर queen on H one another check. हमारे पास एक ही मूव है दोस्तों, king on F two. Now black ने खेला क्वीन कैप्चर रुक। यहाँ तो हमारी गेम हाथ में से जाती हुई नजर आ रही है दोस्तों। चलो पर गेम को हम पूरी तरह से देखते हैं आगे क्या होता है। King on G three, now rook on G four check. अब हमारे पास एक ही मूव है दोस्तों, आप यहाँ देख सकते हैं king on H two. Now queen on H one check and mate. यहाँ तो हमारी गेम फिनिश हो रही है दोस्तों। यहाँ पर हमें गेम जीतने के लिए कुछ दूसरा वेरिएशन सोचना पड़ेगा। तो चलो दोस्तों, हमने रुक को कैप्चर करके देखा था, पर यहाँ पर हम गेम गेम लॉस कर दी, हम गेम को विन नहीं कर पाए दोस्तों। कुछ और वेरिएशन सोचना पड़ेगा यहाँ पर। नाउ हम देखते हैं कि knight on E six check. Black के पास एक मूव है दोस्तों, king on E eight. Now हमें क्वीन ऑन डी सिक्स। अब देखते हैं दोस्तों ब्लैक यहाँ पर क्या मूव करता है।
King on H three check. Now हमारे पास और कोई मूव नहीं है दोस्तों। किंग ऑन जी वन, यहाँ हमारा एफ टू पे किंग आके यहाँ पर बाहर निकल सकता है दोस्तों। अब ब्लैक क्या मूव करता है हमें देखना है। Now king on E three. दोस्तों आप देख सकते हैं कि हम बाहर नहीं निकल सकते दोस्तों यहाँ पर। नाउ हमारे पास एक ही मूव बचा है, king on H two. Now black ने क्या खेला दोस्तों, knight on G four check and mate. यहाँ पर भी हमारी गेम फिनिश हो रही है दोस्तों, आप देख सकते हैं। दोस्तों हम यहाँ पर दो बार ट्राई कर चुके हैं पर हम गेम विन नहीं कर पाए दोस्तों। अब देखते हैं कि इस गेम का सॉल्यूशन Grand Master कैसे लाते हैं और इस गेम को कैसे विन करते हैं। चलो हम आगे देखते हैं कि Grand Master का पहला मूव क्या होगा। Grand Master की पहली मूव थी नाइट ऑन ई सिक्स। दोस्तों ये मूव करके तो हमने देखा था, हम यहाँ पर मैट नहीं कर पा रहे थे। अब हम देखते हैं कि यहाँ पर वाइट से कैसे विन होते। चलो आगे देखते हैं कि ब्लैक के लिए और कोई ऑप्शन नहीं है। ब्लैक ने खेला king on E eight. Now अब क्या मूव होती है हम देखते हैं वाइट के लिए। Now GM ने खेला king on D eight check. देखो दोस्तों यहाँ Grand Master ने अपने क्वीन को सेक्रीफाइस कर दिया दोस्तों। आप देख सकते हैं कि बहुत बेहतरीन मूव के लिए यहाँ हम बिशप से क्वीन को कैप्चर करके देखते हैं कि यहाँ पर वो कैसे विन होते हैं। ब्लैक बिशप टेक क्वीन। दोस्तों अब तो यहाँ पर बहुत ही कम पीस पड़े हुए हैं वाइट के। सोचिए ज़रा, और ऐसा कौन सा मूव खेला होगा कि यहाँ पर ब्लैक ने गेम को रिजाइन कर दिया। रुक ऑन एफ एट। आप देख सकते हैं दोस्तों, पहले क्वीन का सेक्रीफाइस किया, अब Grand Master ने रुक को भी सेक्रीफाइस कर दिया। Now rook take rook, knight on G seven, check and mate. आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर चार फोर मूव में हमारी गेम को कैसे विन कर दिया, हारी हुई बाजी को कैसे जीत में पलट दी दोस्तों। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, subscribe और शेयर ज़रूर करें।